सब्सक्राइब करें हमारे यूटीब चैनल को और बेल आइकन को दबाना ना भूलें ताकि हमारी नई वीडियो जाब तक पहुंच दी रहे सबको जैमसी की इस वीडियो में आपको बाइबल के दस प्रसिद्ध नामों के बारे में बताऊंगा बाइबल को रोशनी कहा जाता है जब हम भजन सायता 119 अध्याय वचन 105 को पढ़ते हैं परमिश्वर के वचन को आग के समान कहा जाता है जब हम यर्मिया 23 अध्याय वचन 39 को पढ़ते हैं परमिश्वर का वचन बीज के समान है जब हम लू का 8 अध्याय वचन 11 को पढ़ते ह परमिश्यर का वचन रोटी के समान है जब हम वेवस्ता विवरन आठ ध्याई वचन तीन को पढ़ते हैं या फिर मति चार ध्याई वचन चार को पढ़ते हैं परमिश्यर का वचन निर्मल आत्मिक दूद के समान है जब हम पहला पत्रस दो अध्याय वचन दो को पड़ते हैं परमिश्यर का वचन शहद के समान है जब हम बजन साहिता उननी सध्याय वचन साथ को पड़ते हैं परमिशर का वचन सेयानों के लिए है जब हम इबरानियों 5 अध्याय वचन 14 को पढ़ते हैं परमिशर का वचन तलवार के समान है जब हम इबरानियों 4 अध्याय वचन 12 को पढ़ते हैं प्रमिश्र का वचन हथोड़े के समान है जब हम यर्मिया 23 से 10 वचन 29 को पढ़ते हैं उसमें इस प्रकार से लिखा गया है